नमस्कार, आज हम आपको MCB miniature circuit breaker के बारे में बताएंगे। MCB का मेन पर्पज होता है ओवर करंट प्रोटेक्शन देना। जब ओवर करंट आती है तो MCB लोड को डिस्कनेक्ट कर देता है और प्रोटेक्ट करता है सिस्टम को। इसमें जनरली तीन चीज़ें होती हैं। एक होता है थर्मल ट्रिप यूनिट, फिर मैग्नेटिक ट्रिप यूनिट और manual on off. Thermal trip unit होती है overload प्रोटेक्शन के लिए। मान लीजिए किसी सर्किट में नॉमिनल करंट है 15 एम्पियर और हमने 20 एम्पियर का उसमें MCB लगा दिया और लोड में करंट ज़्यादा फ्लो हो रही है 25 एम्पियर। तो इस थर्मल ट्रिप यूनिट में एक बाई मेटल स्ट्रिप होती है, वो दो मेटल से बनी होती है, अलग-अलग मेटल से। तो जब करंट फ्लो होती है तो ये गर्म होने लगते हैं। तो गर्म होने के बाद ये बेंड हो जाती है थोड़ा सा, क्योंकि एक ज़्यादा एक्सपेंड होता है और एक कम एक्सपेंड होता है। तो बेंड होने से ये कनेक्शन ब्रेक हो जाता है और जितनी ज़्यादा इसमें करंट फ्लो होती है उतनी जल्दी ये गर्म होता है, तो उतनी जल्दी कनेक्शन ओपन होता है। मैग्नेटिक ट्रिप यूनिट ये होती है short circuit protection के लिए। मान लीजिए कोई सर्किट है तो short circuit दो तरह से हो सकता है। एक तो हो सकता है कि ये जो वायर हैं इनमें short circuit हो जाए और करंट ऐसे फ्लो होगी। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि जो लोड है उसमें short circuit हो जाए। दोनों केस में यहाँ short circuit current flow होगी, हैवी करंट फ्लो होगी। तो इसके अंदर एक कॉयल होती है मैग्नेटिक ट्रिप यूनिट में, जिसकी वजह से इमीडिएट ये ट्रिप हो जाता है और ये काफ़ी फास्ट होता है, ये फ्यू मिली सेकेंड में ऑपरेट कर जाता है। उसके अलावा इसमें मैनुअल ऑन और ऑफ होता है, मैनुअली इसको ऑन या ऑफ कर सकते हैं। ये जो हमने सिंबल दिखाया है ये थर्मल ट्रिप यूनिट का सिंबल है। ये जो दिखाया है मैग्नेटिक ट्रिप यूनिट का सिंबल है। अगर ब्रेकर में दोनों होते हैं तो यहाँ हमने देखिए दोनों दिखाए हैं, मगर सिंबल कई तरह से बनता है। तो हम लोग क्या करते हैं, ड्राइंग बनाने से पहले फर्स्ट शीट पर हर, हम सब सिंबल का मतलब बताते हैं कि इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, या खाली लाइन खींची है तो उसका मतलब क्या है, जिससे पढ़ने वाले को समझ में आ जाए।
ये MCB का trip curve है, ये ट्रिप टाइम है और ये ट्रिप करंट है। ये दोनों लॉग स्केल में दिखाते हैं और ये होता है multiple of I N nominal current. जैसे यहाँ दो लिखा है मतलब नॉमिनल करंट का डबल, तीन का मतलब है नॉमिनल करंट का थ्री टाइम्स। मान लीजिए MCB बत्तीस एम्पियर का है तो double means sixty four ampere, triple means ninety six ampere. यहाँ दो लाइनें दिखाई हैं, ये वेरिएशन है प्लॉट का, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, या बीच में कहीं भी हो सकता है। ये thermal trip का प्लॉट है और ये magnetic trip का प्लॉट है। हम मान लीजिए डबल करंट फ्लो हो रही है तो ये छः सेकंड से लेकर के चार मिनट तक कहीं भी ट्रिप हो सकता है, वर्स्ट केस चार मिनट है। इस प्रकार अगर तीन गुना करंट फ्लो हो रही है 96 एम्पियर इसके लिए, तो ये दो सेकंड से लेकर के एक मिनट तक कभी भी ट्रिप हो सकता है। वन मिनट वर्स्ट केस है। यह टाइम इसलिए ले रहा है कि thermal trip में गर्म होने में टाइम लगता है। और ये magnetic trip है जो दो गुना से लेकर के तीन गुना कहीं पे भी ट्रिप हो सकता है magnetic trip की वजह से। और ये टाइम होता है बहुत फास्ट, चार मिली सेकेंड से कम होता है। और जो ये हमने दिखाए हैं वो जेड टाइप MCB के लिए हैं। एक हमने सेलेक्ट किया है एक मैन्युफैक्चरर का, उससे डाटा लिए हैं। जेड टाइप क्या होता है अभी हम आपको बताएंगे। ये एसी के लिए है, अगर एसी करंट फ्लो हो रही है तो। जब डीसी करंट फ्लो होती है तो ये लाइन शिफ्ट हो जाती है करीब 50% मोर, 1.5 टाइम्स। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक डीसी होता है। अब टाइप्स ऑफ MCB, ये पांच टाइप के होते हैं, B, C, D, K, Z, और ये डिफाइन होते हैं magnetic tripping current के हिसाब से। मान लीजिए किसी MCB की फुल लोड करंट या रेटेड करंट 10 एम्पियर है MCB की, लोड की नहीं, तो टाइप बी का जो MCB है वो ट्रिप हो जाएगा अगर उसमें करंट थ्री और फाइव टाइम्स के बीच में फ्लो हो जाए। इसकी थ्री टाइम्स, इसकी फाइव टाइम्स, मतलब थर्टी टू फिफ्टी एम्पियर। तो टाइप बी का टेन एम्पियर रेटेड MCB थर्टी और फिफ्टी एम्पियर के बीच में ट्रिप हो जाएगा।
इसी प्रकार टाइप सी का ट्रिप होता है फाइव टू टेन टाइम्स, मतलब फिफ्टी टू हंड्रेड एम्पियर इस करंट के लिए, रेटेड करंट के लिए। टाइप डी का ट्रिप होता है ten and twenty times of full load current, means hundred और टू हंड्रेड के बीच में, इसके हिसाब से। टाइप के ट्रिप होता है बिटवीन टेन एंड फिफ्टीन टाइम्स, इसका टेन टाइम्स ये हुआ, इसका फिफ्टीन टाइम्स ये हुआ, तो हंड्रेड टू वन फिफ्टी एम्पियर। और टाइप जेड ट्रिप होता है बिटवीन टू एंड थ्री टाइम्स, इसका टू टाइम ट्वेंटी एम्पियर हुआ, इसका टू टाइम थर्टी एम्पियर हुआ। तो MCB जिसकी रेटिंग है टेन एम्पियर, वो टाइप जेड का है, तो ट्वेंटी और थर्टी एम्पियर के बीच में ट्रिप होगा। अगर ये रेटेड करंट थर्टी टू एम्पियर है तो वो थर्टी टू का डबल टू टू थ्री ना, तो सिक्सटी टू टू नाइन्टी सिक्स एम्पियर। यही वाला अभी हमने आपको दिखाया था। ये एक डिजाइन एग्जाम्पल है, ये खाली एग्जाम्पल है। मान लीजिए कोई सर्किट है, इसमें ये MCB लगा है और ये कोई इलेक्ट्रॉनिक switch है, ये थायरिस्टर हो सकता है, ट्रैक हो सकता है या कुछ और, और ये लोड है। लोड हमने रेजिस्टेंस दिखा रखा है, कुछ और लोड भी हो सकता है, और इसकी फुल लोड करंट है ट्वेंटी एम्पियर और यहाँ पे टू थर्टी वोल्ट आ रहा है। अब क्या होता है, वोल्टेज में फ्लक्चुएशन होता है, तो अगर वोल्टेज दस परसेंट बढ़ जाए, जो कि नॉमिनल होता है, तो ये ट्वेंटी एम्पियर बढ़ के ट्वेंटी टू एम्पियर हो जाएगा। अब इसको हमें प्रोटेक्ट करना है, तो इसमें तीन, तीन चीज़ें हैं, maximum load current, MCB current और पावर switch. ये इलेक्ट्रॉनिक switch को हमने पावर switch लिखा है। तो जो ये करंट है मैक्सिमम लोड करंट, वो ये है। तो जो MCB की रेटिंग होगी इससे ज़्यादा होगी, ये ज़्यादा लेते हैं, ज़्यादा का सिंबल है, ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा लेते हैं। तो ट्वेंटी टू एम्पियर में पच्चीस परसेंट ऐड कर दीजिए तो सत्ताईस पॉइंट फाइव एम्पियर आता है। तो आपका MCB रेटेड twenty seven point five ampere होना चाहिए, मगर वो आपको मिलेगा नहीं क्योंकि MCB स्टैंडर्ड रेटिंग में आते हैं, आपको थर्टी टू एम्पियर का मिलेगा। तो आपको यहाँ पे थर्टी टू एम्पियर या कुछ कंपनियां थर्टी एम्पियर का भी बनाती हैं शायद, तो थर्टी टू एम्पियर का आपने यहाँ MCB लगा दिया। अब जो इसकी रेटिंग है इससे ज़्यादा होनी चाहिए, ये कंटिन्यूअस रेटेड करंट है, लेकिन जो थर्मल प्रोटेक्शन है वो ऑपरेट होगा 64 एम्पियर, 4 मिनट लेगा, 96 एम्पियर फ्लो होगी तो 1 मिनट लेगा। और अगर मैग्नेटिक प्रोटेक्शन ऑपरेट हुआ तो 96 एम्पियर पे लेस देन 4 मिली सेकेंड। तो ये सारे करंट रेंज इस स्विच को लेना है। इस स्विच की कंटिन्यूस रेटिंग इससे ज़्यादा होगी। मेरे हिसाब से अगर ये 32 एम्पियर है तो ये कम से कम 40 एम्पियर का होना चाहिए। उसके अलावा उसकी शॉर्ट टर्म रेटिंग ये होनी चाहिए। हर पावर स्विच की शॉर्ट टर्म रेटिंग काफ़ी होती है। तो जब आप पावर स्विच यूज करें या कोई इलेक्ट्रॉनिक स्विच यूज करें तो ये सब ख्याल रखें। देखिए 20 एम्पियर के लिए करीब आपको 40 एम्पियर कंटिन्यूस रेटिंग का स्विच लेना पड़ रहा है और उसकी शॉर्ट टाइम रेटिंग भी ये होनी चाहिए, अदरवाइज ये इससे प्रोटेक्ट नहीं होगा। अधिकतर कुछ इलेक्ट्रॉनिक प्रोटेक्शन भी लगा देते हैं इसको प्रोटेक्ट करने के लिए। अब advantage of MCB over fuse क्या है? पहला है MCB automatically switch off कर देता है, overload हो या फॉल्ट हो। और MCB की जो सेंसिटिविटी होती है वो फ्यूज से ओवर करंट की कंडीशन में अच्छी होती है। दूसरा क्या है, इन केस ऑफ फॉल्ट, अगर फॉल्ट आ जाए तो MCB से क्विक रिस्टोरेशन कर सकते हैं। उसको बस ऑन कर दीजिए, ट्रिप होने के बाद ऑन कर दो, फिर से काम करने लगेगा। फ्यूज में क्या है, आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, उसमें टाइम लगेगा। आफ्टर ट्रिपिंग वही MCB आप बार बार यूज कर सकते हैं। ये और ये करीब करीब एक ही हैं। फ्यूज आपको बार बार बदलना पड़ेगा, इट रिक्वायर रिप्लेसमेंट। और चौथा है, जो MCB की हैंडलिंग है वो सेफ है फ्यूज के कंपैरिजन में। डिसएडवांटेज इसका मेन क्या है कि जो MCB है फ्यूज से मच मोर कॉस्टली है, बहुत कॉस्टली होता है फ्यूज के कंपैरिजन में। अब यूजेज ये टिपिकल हैं। हमने पांच तरह के MCB बताए थे, पांच टाइप के, B, C, D, K and Z। तो जो जेड टाइप का यूज होता है वो कंट्रोल सर्किट में यूज होता है, जैसे वोल्टेज कन्वर्टर है, सेमीकंडक्टर प्रोटेक्शन है। अभी हमने ईसी का डिजाइन एग्जांपल दिया था आपको। जो बी टाइप हैं वो normal B C D normal load के लिए यूज होते हैं, जैसे बी यूज होता है डोमेस्टिक घरों के लिए, सी यूज होता है इंडस्ट्री के लिए, और डी यूज होता है, ये बड़ा रेयर है, बैटरी चार्जर या एक्सरे मशीन।
जो के टाइप है वो ऐसी जगह यूज होता है जहां स्टार्टअप में बहुत इंडरश करंट फ्लो हो, जैसे प्रोटेक्टिंग वाइंडिंग इन मोटर और ट्रांसफार्मर। मोटर और ट्रांसफार्मर को जब ऑन करो तो बहुत इंडरश करंट फ्लो होती है उसमें, वहाँ के टाइप का यूज करते हैं। ये जो एप्लीकेशन ने बताई ये टिपिकल हैं, क्योंकि डोमेस्टिक में कई तरह का लोड हो सकता है, इंडस्ट्री में कई तरह के लोड हो सकते हैं, तो वहाँ कई तरह का यूज होता होगा। ये जो MCB हैं ये लो वोल्टेज के लिए यूज होते हैं। आज यहीं समाप्त करते हैं।